जैसा कि आप लोगों को पहले से बताया था कि टाइमिंग में थोड़ा सा चेंजेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको। जो ये शाम की क्लास है एट पीएम की क्लास, वो अब आप लोगों की मॉर्निंग में रहेगी इलेवन ए एम में। तो आप लोग देख रहे हैं कि आज हम लोगों ने जैसे डिसाइड किया था कि रिवीजन राउंड हम यहाँ पे करेंगे OBJECTIVE QUESTIONS का, ठीक है। तो <clears throat> तो सभी लोग प्लीज क्लास को थोड़ा सा यहाँ पे शेयर कर दें, ठीक है। थोड़ा सा पाँच मिनट की यहाँ पे थोड़ा सा लेट हुआ है क्योंकि पहले भी यहाँ पे क्लासेस चल रही होती हैं। तो भाई सभी लोग प्लीज क्लास को शेयर करें जिससे कि सभी लोग यहाँ पे ज्वाइन कर ले, देन उसके बाद ही स्टार्ट कर पाए। देखिए एक और बात कि 75 क्वेश्चंस आप लोगों को इस रिवीजन राउंड में देखने को मिलेंगे और ये इसमें यूथ के क्वेश्चंस नहीं है। आप लोग, अ, ये टेलीग्राम में भी बोल रहे थे, तो देखिए यूथ का जो है उसका रिवीजन राउंड तो यूथ के साथ ही कराएँगे। ये तो 8 पीएम वाली क्लास है जिसमें कि हम लोग मिक्स प्रैक्टिस सेट करते हैं। क्लियर है सभी लोगों को? तो यहाँ पे हम लोग जो आज तक हम लोगों ने जितने क्वेश्चंस कर लिए हैं वो हम लोग यहाँ पे करेंगे। क्लियर है? तो भाई सभी लोग प्लीज क्लास को थोड़ा सा यहाँ पे शेयर करते हुए चलें, उसके बाद ही स्टार्ट कर पाएँगे हम आज की क्लास, ठीक है। तो सभी लोग प्लीज प्लीज शेयर करते हुए चलें जिससे कि जितने स्टूडेंट्स हैं सभी अभी ज्वाइन कर लें और फिर बीच में फिर कोई स्टूडेंट ना आए और किसी को भी दिक्कत ना आए। क्लियर है सभी लोगों को? देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज का सेशन। देखिए अगर हम बात करें तो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन भी साथ साथ शेयर करते हैं। UKSSSC JE PHL का फुल सिलेबस का आपका ऑनलाइन कोर्स है, साथ ही साथ इसमें आप लोगों को टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो हेल्पलाइन नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं और सभी लोग जो भी आप लोगों के ग्रुप्स हैं, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप सब में आप लोग ये क्लास को प्लीज थोड़ा सा शेयर करते हुए चलें, ठीक है, तभी स्टार्ट कर पाएँगे। अब देखिए आगे बात करें तो इसी तरीके से आप लोगों का राजस्थान जेई का फुल सिलेबस का कोर्स है, साथ ही साथ इसमें भी आप लोगों को टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, कंटेंट प्रिपेयर करना चाहते हैं तो हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए अब आपके क्वेश्चंस आने स्टार्ट होंगे और मैंने पहले ही आप लोगों को बोला कि 75 क्वेश्चन है, सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोगों के वन लाइनर है और कहीं ना कहीं ये आप लोगों की हेल्प कर ले जाएँगे। आप SSC JE, UPPSC AE किसी भी एग्जाम में बैठेंगे सब में आप लोगों को ये हेल्प कर जाएँगे। क्लियर है सभी लोगों को? ठीक है। तो देखिए इसके आगे हम बात करें तो UPPSC AE का फुल सिलेबस का कोर्स है, इसमें भी साथ साथ आप लोगों को टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। अब आप लोगों के पास क्वेश्चन आएँगे वन बाई वन और आप लोगों ने आंसर्स करके बताना है, ठीक है। एंड एट लास्ट आप लोग बताएँगे कि 75 में से कितने क्वेश्चंस आप लोगों ने राइट करे हैं और मैंने पहले ही बता दिया ये आप लोगों की ऑनेस्टी पे डिपेंड करेगा कि आप लोग कितना बता पाएँगे सही। क्लियर है? देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन में आता हुआ आंसर्स करके बताएँ, देखते हैं कौन यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताएँगे, ठीक है। तो सभी लोग प्लीज आंसर्स करते जाएँ, ठीक है। और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को भाई लाइक शेयर भी करते रहें और वन बाय वन आपको 75 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। क्लियर है सभी लोगों को?
देखो भाई फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन में, what parameter is being checked for in freezing and thawing test? Option number A durability, B आपका वाटर एब्जॉर्प्शन, सी आपका वेदरिंग एंड डी आपका टेक्सचर। तो आप लोगों ने आंसर्स मार्क करना है, ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को राइट करें। तो सभी लोगों के यहाँ पे सी आंसर्स आते हुए वेदरिंग, वेरी गुड, ठीक है। अब जिन्होंने सी आंसर्स नहीं करा है भाई वो मार्क कर दें कि उनका गलत है, ठीक है, क्रॉस करके मार्क कर देंगे आप लोग। एंड कमेंट्स में देख रही हूँ, फिर नेम नहीं लिए जाएंगे क्योंकि 75 क्वेश्चन ओवर करने हैं, क्लियर है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन में, Fine sand is generally used for which of the following rocks? Option number A plastering, B concrete structures, C आपका grinding and polishing and D आपका masonry। तो A को राइट करें, B को राइट करें, C को राइट करें या D को यहाँ पे राइट कर दें। Answers please fast. Very good. तो सभी लोग C आंसर्स करते हुए पहले का अभी टाइम को देखते देखेंगे आप लोग, पहले आंसर करो भाई, आंसर करो, आंसर्स करके बताएं। Fine sand is generally use for which of the following works? A को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट कर दें। तो वेरी गुड, ए आंसर्स आते हुए। तो यहाँ पे जो आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। देखो अभी सी भी आ रहे हैं काफी लोगों के, लेकिन गलत नहीं करना, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे correct answers. Next third question आप लोगों की स्क्रीन में, alumina in excess causes. Alumina अगर ज्यादा मात्रा में हो जाता है तो हम लोग क्या कहते हैं? Increases the strength of the cement, B आपका reduces the strength of cement, C आपका समटाइम्स इंक्रीज और decrease the strength of the cement and D आपका नो चेंज। क्या आंसर्स मार्क करेंगे? तो काफी लोग ए आंसर्स कर रहे थे भाई, जो क्लास अटेंड कर रहे हैं ऑब्वियसली आंसर्स उनके जाएंगे जाएंगे, क्योंकि ये जितना मैंने मिक्स प्रैक्टिस सेट में कराए हैं उसी के ही 75 क्वेश्चन है, कोई नया क्वेश्चन नहीं है। आंसर्स, ठीक है, तो आंसर्स करके बताएं कि एल्यूमिना अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है तो क्या वो सीमेंट की स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देता है या वो स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट को रिड्यूस कर देता है? क्या आंसर्स मार्क करेंगे यहाँ पे? थर्ड का क्या आंसर्स मार्क करेंगे? वेरी गुड, वेरी गुड। काफी लोग बी आंसर्स कर रहे हैं और काफी लोग ए आंसर्स कर रहे हैं। आंसर्स आप लोगों का जाएगा reduces the strength of the cement, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, in crushing test dry aggregate passing through आपका fill in the blanks M M sieve and retained, fill in the blanks M M in cylinder, ठीक है। तो आप लोग क्या आंसर्स मार्क करेंगे? मतलब है कि कितने से अगर आप क्रशिंग टेस्ट को करते हैं तो कितनी एम एम से आप लोगों का क्या करना चाहिए, रिटेन करना चाहिए और कितनी एम एम से पास कर देना चाहिए, ये बोला गया है। तो ऑप्शन ए को राइट करें कि 10 एम एम सीव पे रिटेन करना चाहिए, 2.36 एम एम में पास करना चाहिए, या बी में करें कि 11.5 एम एम सीव से रिटेन करना चाहिए, 10 एम एम से पास करना चाहिए, या 12.5 और 10 को आंसर्स मार्क करें, या 12.5 और 11.5 को मार्क करें। मतलब किससे पास करना चाहिए और किस में जाके रिटेन हो जाना चाहिए, तब आप लोग क्रशिंग टेस्ट के लिए उसको यूज करते हैं। <clears throat> तो देखें यहाँ पे, वेरी गुड, भाई जो सी वाले हैं वेरी नाइस, ठीक है, अजय कुमार जी आंसर्स कर रहे हैं सी, और काफी लोग और भी कर रहे हैं, कविता टमटा जी कर रही हैं, ठीक है, तो सबके नाम तो नहीं ले पाऊँगी। तो यहाँ पे जो आप लोग का करेक्ट आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी जाएगा, क्योंकि देखो आप लोग क्या करते हैं, जो 12.5 mm पे पास हो जाते हैं और 10 mm पे जो रिटेन होते हैं उसको आप लोग क्रशिंग टेस्ट के लिए यूज करते हैं। आगे चलें, देखिए फिफ्थ क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन में, fast answers, why is attrition test performed? Option number A to find resistance to weathering, B आपका to find resistance to wear, C आपका to find resistance to scratch and D आपका to find resistance to dressing. तो ए को राइट कर दें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट कर दें। Answers please fast. Attrition test का बताना है। अब ये सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर भी साथ ही साथ करते रहें और आंसर्स करके बताएँ। वेरी गुड, बी आंसर्स आ रहे हैं, सभी के बी आ रहे हैं, तो इसमें कोई गलती नहीं। To find resistance to wear किसके लिए? स्टोन्स के लिए हम लोग यूज करते हैं एट्रिशन टेस्ट। आगे six question, what is standard consistency? Option number A durability in sea water, sea water की ड्यूरेबिलिटी फाइंड करनी है तब। Option number B consistency which permits the Vickers plungers, C ability of cement to maintain a constant volume and D free lime content. Answers please fast. भाई सभी लोग क्लास को थोड़ा सा शेयर करते हुए चले भाई, देखो इतना अच्छा सेशन आप लोगों के लिए है, ठीक है, कितनी फास्ट फ्यूरियस तरीके से हम 75 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर रहे हैं। आंसर्स <clears throat> तो यस बी आंसर्स आ रहे हैं मैक्सिमम लोगों के, कोई कंफ्यूजन नहीं, very nice. Consistency which permits the wicket Vickers plungers को आप लोग कहते हैं स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी, वेरी गुड। आगे next question, the specific gravity of bitumen lies between option number A 0.8 to 0.9, B 0.95 to 0.97, C 0.97 and 1.02 and D 1.02 and 1.05. Answers fast, answers करके बताएँ। अच्छा भाई सोनाली जी का हैप्पी बर्थडे है तो भाई हैप्पी बर्थडे कर देते हैं, ठीक है। तो सभी लोग भाई क्लास को लाइक शेयर भी करते रहें साथ ही साथ, और यहाँ क्वेश्चंस में फोकस करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें भाई, ठीक है। तो आंसर्स करें, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ बिटुमिन, क्या आंसर्स करेंगे? वेरी गुड। तो देखो C C C C C C answers आते हुए, very nice. 0.97 and 1.0 पे आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी बिटुमिन की देखने को मिलती है, very good. Next, which department looks after the execution and maintenance of the water supply and sanitary works? कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है जो कि water supply and sanitary works को देखता है? ऑप्शन नंबर ए में जाएँ तो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, बी में जाएँ तो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, सी में जाएँ तो public health department and D में जाएँ तो नन ऑफ दीज। तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को राइट करें। Maintenance of water supply and sanitary works के लिए बोला गया है, तो ए को, बी को, सी को, डी को, किसको राइट करें यहाँ पे?
आंसर्स प्लीज फटाफट से आंसर्स करके बताएं, देखते हैं कौन यहाँ पे राइट आंसर्स करते हैं। देखो पीएचडी सी आंसर्स आ रहे हैं मैक्सिमम लोगों के C answers, very good. Public health department आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर्स। आगे चलें, which of the following slakes after few minutes, कौन सा ऐसा आप लोगों का इसमें से लाइम है जो कि बहुत जल्दी आपका स्लेक कर जाता है? Option number A perfectly hydraulic lime होगा, बी आपका इमिनेटली हाइड्रोलिक लाइम होगा, सी आपका फीबली हाइड्रोलिक लाइम होगा, डी आपका मॉडरेटली हाइड्रोलिक लाइम होगा। तो ए को राइट कर दे, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। देखते हैं कौन यहाँ पे इसका आंसर राइट करके बताते हैं। तो देखो इसके बी भी आ रहे हैं, वेरी गुड, नाइन्थ का बी भी आ रहा है, वेरी नाइस। और देखिए तो सी भी आया है, वेरी गुड। अब बी, मैक्सिमम लोगों का बी आया है। भाई कैसी बातें कर रहे हो आप लोग, भाई जल्दी से स्लेक कौन सा कर जाएगा? अगर इमिनेंटली हाइड्रोलिक लाइम ऐसे कर जाता तो आप इसे अंडर वाटर कंस्ट्रक्शंस में, मोटार बनाने में क्यों यूज करते? फीबली हाइड्रोलिक लाइम यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंट सी आंसर्स कर रहे हैं, बाकी सब लोग बी के साथ हैं। आगे चले, next, a circular shaft is subjected to a twisting moment T and shear stress is given by option number A 2m by T, option number B m by T, C आपका 2t by m and D आपका m by 2t। तो A को राइट करें, B को राइट करें, C को राइट करें या D को यहाँ पे राइट करें। आंसर्स प्लीज फास्ट, ठीक है। और जिसका सही है भाई वेरी गुड, वेल डन, ठीक है। तो इसी में आप लोगों का पता लगता है कि कितना आप लोग सोच पा रहे हैं, वेरी गुड। और जिनका गलत है कोई बात नहीं, एग्जाम में गलत नहीं होगा। आंसर्स प्लीज फास्ट। तो ए आंसर्स करते हुए काफी लोग, very good, two M by T, very nice. Option number A आप लोगों का यहाँ पे correct. Next, fill in the blanks instrument is used to sight to an object. आप लोगों ने क्या करना है, ठीक है, तो आंसर्स करके बताओ इसका, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पे सभी लोगों का सी आंसर्स आता हुआ, वेरी नाइस, ठीक है। तो एलिडेट आप लोगों का यहाँ पे चले जाएगा option number C, very good. Twelfth question आप लोगों की स्क्रीन में, answers please. Which of the following cations impart pseudo hardness to water? Option number A calcium only, B आपका मैग्नीशियम ओनली, सी आपका कैल्शियम एंड मैग्नीशियम, डी आपका सोडियम। आंसर्स फास्ट। ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करें। आंसर्स प्लीज, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखें तो क्या आंसर्स कर रहे हो आप, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम। भाई एक ही आंसर्स पकड़ के रखते हो क्या आप लोग? हर बार इसका कैल्शियम एंड मैग्नीशियम आंसर आता है। अब भाई जो डी है सोडियम, उन्होंने बात सुनी होगी, कल ही कराया था, मे बी में नहीं है। सीडो हार्डनेस किसकी वजह से होती है? सोडियम। जो आप लोगों को याद है उसको थोड़ा सा चेंज कर लिया करो, ठीक है। वक्त के साथ अपने आप को भी अपडेटेड कर लेना चाहिए भाई, ठीक है। Next question, Eutrophication of water bodies is caused by the option number A, discharge of toxic substances, B, excessive discharge of nutrients, C, excessive discharge of suspended solids and D, excessive discharge of chlorides. A को राइट करें, B को राइट करें, C को राइट करें, D को राइट। यस, कल ही पढ़ाया था, तो वही मैं कह रही हूँ, आप लोग अपडेटेड भी करते रहा करो, ये नहीं कि हमें यही चीज़ आती है तो हम तो एग्जाम तक यही करेंगे, तो ऐसे नहीं करना है आप लोगों ने, ऐसी जिद नहीं पकड़नी है, ठीक है। तो इसका आंसर्स करके बताएं। तो यहाँ पे देखो अभी B answers, maximum B answers और डी भी आ रहे हैं भाई, क्या बात है। देखो यूट्रोफिकेशन भी गलत कर रहे हो, एक्सेसिव डिस्चार्ज ऑफ न्यूट्रिएंट्स आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर जाएगा। Fourteen question, separation of water sand cement from a freshly concrete is known as. Water का सेपरेशन हो रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ब्लीडिंग को आंसर्स मार्क करें, क्रीपिंग को, फ्लडिंग को, सेग्रीगेशन को। तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करें। आंसर्स प्लीज फास्ट। देखते हैं कौन यहाँ पे राइट आंसर्स करते हैं भाई। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी करें। बिल्कुल एस्टिमेट कराएंगे गौरव जी, बिल्कुल कराएंगे, टेंशन ना लो, सब कराएंगे। आंसर्स प्लीज फास्ट। देखिए तो सब लोग ए के साथ और कुछ डी के साथ भी है भाई। देखिए अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। मैंने हमेशा बताया जब भी वाटर सेपरेशन हुआ है तो ब्लीडिंग, और जब एग्रीगेट आप लोगों के अलग अलग हो गए हैं, एग्रीगेट सीमेंट कुछ भी अलग अलग हो गया तो इसको सेग्रीगेशन कहेंगे। आगे next question, the least count of theodolite is option number A 1 degree, B 2 minute, C 2 seconds, D 20 seconds. Answers fast, ठीक है। सभी लोग भाई वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहें साथ ही साथ, और आंसर्स तो आप लोगों ने करने ही है। सारे आप लोगों के वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, मैंने कुछ भी इसमें आप लोगों के कहीं तो न्यूमेरिकल्स नहीं डाले हैं, ठीक है। आंसर्स वेरी गुड, 15 का डी आंसर्स आता हुआ, वेरी नाइस। देखिए अगर हम बात करें लीस्ट काउंट की थियोडोलाइट की तो 20 सेकंड्स होती है, कि किसी के भी मिस्टेक्स नहीं है। अच्छा कुछ बी भी कर रहे हैं, 2 मिनट्स भी होती है किसी के लिए। देखिए second question, laminar flow occurs between extensive stationary plates, the kinetic energy correction factor is option number A 1, B 1.5, C 2, 3, D आपका 2.3। तो ए को राइट कर दूं, बी को राइट कर दूं, या सी को राइट कर दूं, या डी को यहाँ पे राइट कर दूं। आंसर्स प्लीज फास्ट। देखते हैं आप लोग क्या आंसर्स करके बताते हैं यहाँ पे भाई, सभी लोग आंसर्स करके बताएं। देखिए तो यहाँ पे बी आंसर्स आ रहे हैं, वेरी गुड भाई, वेरी नाइस भाई, मतलब कि क्लास का कुछ याद है। तो यहाँ पे जो आप लोग का करेक्ट आंसर जाएगा स्टेशनरी प्लेट्स के लिए बोला गया है, तो हम लोगों से काइनेटिक एनर्जी करेक्शन फैक्टर बोला गया, तो आंसर आपका option number B. Next question देखो आप लोग की स्क्रीन में, प्लीज आंसर्स करके बताएं।
After which of the following treatment units the turbidity is maximum? Option number A chlorination, B आपका प्राइमरी सेडिमेंटेशन, सी आपका फ्लॉकुलेशन बेसिन्स एंड डी आपका सेकेंडरी सेडिमेंटेशन। ए को आंसर्स करें, बी को आंसर्स करें, सी को आंसर्स करें या डी को यहाँ पे आंसर्स करें। ठीक है, तो सभी लोग भाई क्लास को थोड़ा सा लाइक शेयर करते हुए चलें और आंसर्स करके बताएं। क्या आंसर्स करें यहाँ पे। देखिए अगर बात करें तो यहाँ पे सब सेकेंडरी सेडिमेंटेशन के साथ हैं और कुछ बी के साथ हैं। अरे भाई टर्बिडिटी सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी फ्लॉकुलेशन में, जब क्या होंगे पार्टिकल्स हैवियर साइज के हो जाएंगे, उसके बाद सेटल डाउन हो जाएंगे, तो सबसे ज्यादा इंप्योरिटीज आपको देखने को मिलेगी, तो सबसे ज्यादा टर्बिडिटी देखने को मिलेगी तो फ्लॉकुलेशन बेसिन में देखने को मिलती है। आगे चलें, और सी कुछ ही लोगों का है, बाकी सब डी बी के साथ है। Next, what is the most common cause of acidity in water? इसमें से कौन सा ऐसा है जिसमें से पहली बात तो ए और डी आप लोगों के सेम ही हो गए भाई, देख लेना, ठीक है। तो most common cause of acidity in water, carbon dioxide, nitrogen, hydrogen, carbon dioxide. तो आंसर्स क्या करेंगे, एसिडिटी इन वाटर किसकी वजह से आप लोगों को एसिडिटी देखने को मिलती है? यस, जिसका सही है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, क्लास में सुना है आप लोगों ने, ठीक है। तो ये तो आप लोग अपनी सेल्फ जजमेंट आप लोग कर सकते हैं कि कितना आप क्लास में सुन रहे हैं, कितना आप लोग लर्न कर रहे हैं, ठीक है। तो आंसर्स करके बताएं। यस, ए और डी, वेरी गुड, ठीक है। ऐसे आंसर्स तो आप लोग बहुत जल्दी देखते हैं, तो ए भी हो सकता है, डी भी हो सकता है, ठीक है, सिमिलर है। आगे, which one of the following chemicals is employed for the dechlorination of water? अगर हम बात करें डीक्लोरिनेशन ऑफ वाटर की, तो इसमें से कौन सा केमिकल आप लोगों का यूज होता है? Option number A sodium sulphide, B आपका सोडियम बाइकार्बोनेट, सी आपका कैल्शियम कार्बोनेट एंड डी आपका हाइड्रोजन परऑक्साइड। क्या आंसर्स मार्क करें यहाँ पे? आंसर्स प्लीज। इसमें से कौन सा डीक्लोरिनेशन के लिए यूज होता है? ए को राइट कर दें, बी को राइट करें, सी को राइट कर दें या डी को यहाँ पे राइट करें। आंसर्स प्लीज। तो देखें तो बी आंसर्स कर रहे हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, तो 19 का बी आंसर जाएगा क्या? डीक्लोरिनेशन के लिए बोला गया है, तो सोडियम सल्फाइड, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। 19 क्वेश्चन का वेरी गुड, सी आंसर्स भी आ रहा है, वेरी नाइस। कैल्शियम कार्बोनेट कैसे हो सकता है भाई? और बाकी सभी जनता बी के साथ है। देखो सोडियम सल्फाइड आप लोग कह सकते हैं भाई, सोडियम बाइकार्बोनेट कहाँ पे यूज होता है, ठीक है, सोडियम सल्फाइड आप लोगों का यूज होता है डीक्लोरिनेशन के लिए। आगे चलें, next question, the correct statements of the comparison of the ultimate BOD, COD, theoretical oxygen demand and 5 day BOD. Answers please fast. Yes, A B answers आता हुआ, वेरी गुड। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, देखते हैं इसका राइट आंसर्स कौन करते हैं।
ठीक है, आपको बताना है कि बीओडी अल्टीमेट सबसे ज्यादा होता है, उसके बाद आपका केमिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है, उसके बाद थ्योरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड होता है, उसके बाद आप लोगों का बीओडी फाइव होता है। या बी करेक्ट होगा, सीओडी सबसे पहले, theoretical oxygen demand, then BOD ultimate, then BOD five. And C में जाएं तो थ्योरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड, फिर केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, फिर बीओडी अल्टीमेट और बीओडी फाइव। एंड डी में जाएं तो chemical oxygen demand, BOD ultimate, BOD five और थ्योरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड। क्या आंसर्स मार्क करेंगे यहाँ पे? वेरी गुड, सी आंसर्स यहाँ पे करेक्ट होगा भाई। ये आप लोगों की बुक्स में भी गलत है। इंजीनियरिंग सर्विसेज में केमिकल ऑक्सीजन इंजीनियरिंग सर्विसेज की जो भी आप लोगों के पास बुक्स होती हैं वहां पे केमिकल ऑक्सीजन डिमांड को सबसे ज्यादा कहा है, जबकि ऐसा नहीं होता है। थ्योरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड आप लोगों की सबसे ज्यादा होती है। ठीक है, तो वेरी गुड, काफी लोग सी के साथ हैं, वेरी नाइस। आगे next question, Bangalore and Indore process of composting are which of the following? क्या ये बैंगलोर एंड इंदौर प्रोसेस दोनों की दोनों एनारोबिक प्रोसेस है, या बी दोनों के दोनों एरोबिक प्रोसेस है, या बैंगलोर आप लोगों की एनारोबिक प्रोसेस है और इंदौर आपकी एरोबिक प्रोसेस है, और D aerobic process and anaerobic process respectively. Answers please. Yes, place value से याद किया, देखो बहुत अच्छी बात है, जितना इजी तरीके से याद हो सकता है उतनी इजी तरीके से याद किया करो। क्या आंसर्स मार्क करें यहाँ पे? तो काफी लोग सी के साथ, well done, keep it up. देखो सी के साथ और काफी लोग ए बी ही कर रहे हैं। देखो बैंगलोर की अगर हम बात करें तो बैंगलोर एनारोबिक प्रोसेस है और इंदौर की बात करें तो इंदौर क्या है, एरोबिक प्रोसेस है। आगे चलें, next question, over speed and delay studies on a pre-selected section of a highway are conducted by option number A fast moving method, B आप लोगों का एनास्कोप, सी आप लोगों का रडार एंड डी आपका ट्रैफिक काउंटर्स। तो क्या आंसर्स मार्क करें? ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताएं। देखिए सभी लोग तो कह रहे थे कि रिवीजन क्लास चाहिए, रिवीजन क्लास चाहिए, फिर आते नहीं है, समझ नहीं आता। आप लोग फरमाइश से करते हैं और फिर आते नहीं हैं। कुछ ही हैं जो रहते हैं रेगुलर, वो डेली रेगुलर रहते हैं, बाकी तो कोई आ, आते नहीं है। ठीक है, अब आप कह रहे हैं ये भी पढ़ा दो वो भी पढ़ा दो, तो कैसे पढ़ाएंगे जब आप लोग रेगुलर नहीं बने रहेंगे। देखिए 22 का क्वेश्चन का आंसर्स करके बताएं, very good, option number A के साथ अब कोई गलती नहीं कर रहे हैं, वेरी गुड। देखो प्रैक्टिस करके आप लोग बहुत अच्छी चीजें सीखते हैं। एनास्कोप की अगर हम बात करें तो स्पॉट स्पीड में जाता है। ठीक है, next question, The cleaning of slow sand filter is done by option number A, reversing the direction of the flow of water, B, passing air through the filter, C आप लोगों का passing a solution of alum and lime through the filter, ठीक है, option number D scraping of the top layers of sand and admitting water. आधा पोर्शन आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा, फिर भी समझ जाओ भैया, आप लोग इंजीनियर्स हो, आप लोग समझ सकते हो कि क्या यहाँ पे राइट आंसर्स होगा।
हाँ टाइमिंग चेंज करके लोग भूल गए, हो सकता है मे बी। चलिए कोई बात नहीं, आप लोगों को तो याद है ना बस, बाकी का क्या करना। बताओ भाई 23 का आंसर्स करके बताएँ। यस, ऑप्शन नंबर डी कर रहे हैं, वेरी गुड। तो यहाँ पे आप लोगों का जो करेक्ट आंसर जाएगा, बोला गया है स्लो सैंड फिल्टर को कैसे क्लीन करते हैं, तो जो भी हमारी सैंड लेयर होती है उसको हम लोग हटा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वेरी गुड, सभी लोग डी के साथ, वेल डन। यस, सिलेक्शन तो कुछ ही लेंगे, वो तो भाई सच्ची बात है, ठीक है। सिलेक्शन तो किसी का कमी का ही होता है और उन्हीं का होता है जो लगे रहते हैं भाई, जो नहीं लगे हैं उनका कैसे हो सकता है। लेकिन next question, which one of the following limes will be use for finishing coat in plastering and white washing? Option number A semi hydraulic lime को आंसर्स मार्क करें, कंकड़ लाइम को आंसर्स मार्क करें, मैग्नीशियम डोलामाइट लाइम को आंसर्स मार्क करें या इमीडिएटली हाइड्रोलिक लाइम को आंसर्स मार्क करें। तो ए को राइट करोगे, बी को राइट करोगे, सी को राइट करोगे या डी को यहाँ पे आप लोग राइट आंसर्स मार्क करोगे। Answers please, answers please fast. अब ये सभी लोग वीडियो को थोड़ा सा लाइक शेयर भी करते रहें और आंसर्स भी करके बताएँ साथ ही साथ। देखिए तो सभी लोग सी के साथ magnesium dolomite lime, very good, ठीक है। तो काफी स्टूडेंट्स यहाँ पे मैग्नीशियम डोलामाइट के साथ और कुछ बी के साथ भी। अरे भाई कंकड़ लाइम, हाइड्रोलिक लाइम, ये सारे के सारे आपके व्हाइट वॉशिंग के लिए नहीं होते, ये मोटार बनाने के लिए आपके यूज होते हैं, ठीक है। जब भी कंकड़ लाइम आ गया, क्योंकि कंकड़ के आपके कैल्सिनेशन से तो हमें हाइड्रोलिक लाइम मिल रहा है ना। आगे चलें, 25, The effective size of the sand and its uniformity coefficient are the usually specified parameters for sand filters in slow sand filters as compared to rapid sand filters. आप लोगों को बताना है कि effective size is less but uniformity coefficient is more. Option number B में जाएं तो effective size is less but uniformity coefficient is more. C में जाएं तो both effective size and uniformity coefficient are more. D में जाएं तो both effective size and uniformity coefficient are less. तो ए को राइट कर दे, बी को राइट कर दे, सी को राइट कर दे या डी को यहाँ पे राइट कर दे, ठीक है। तो सभी लोग आंसर्स करके बताएं, साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहें, ठीक है। अच्छे से पढ़ लो भाई क्वेश्चन को क्या बोला जा रहा है। Effective size of sand and its uniformity coefficient. आप लोगों को बताना है कि slow sand in slow sand filter as compare to rapid sand filter क्या होगा। ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें, डी को। तो सभी लोग बी के साथ बहुत अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ा है, वेरी नाइस। तो हमें पता है कि इफेक्टिव साइज अगर हम स्लो सैंड फिल्टर में बात करें तो कम होता है, यूनिफॉर्मिटी कोफिशिएंट 3 टू 5 होता है, जबकि रैपिड सैंड फिल्टर में देखें तो 1.2 टू 1.6 होता है। क्लियर? आगे next, sewage sickness, sickness occurs when option number A sewage contains pathogenic organisms and B sewage enters the water supply system and C sewage get clogged due to accumulation of solids and D voids of soil clogged due to continuous application on a piece of land. तो किसे आप लोग सीवेज सिकनेस करेंगे? ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट कर दें।
आंसर्स प्लीज फास्ट। अब भाई सभी लोग वीडियो को साथ ही साथ लाइक शेयर भी करते रहें। सारे के सारे आप लोगों के इंजीनियरिंग सर्विसेज के क्वेश्चंस हैं, काफी बेनिफिट मिलेगा। तो देखो अभी सी के साथ भी जा रहे हैं, बताओ। देखो अगर हम यहाँ पे बात करें तो यस ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का राइट आंसर। जब हम सीवेज थिकनेस की बात करते हैं तो आप लोग लैंड में क्या है, सीवेज को डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं। एक टाइम ऐसा आएगा उसके बाद उसके सारे के सारे वॉइड्स क्या हो जाएंगे, अच्छे से क्लॉग्ड हो जाएंगे, फिर क्या होंगे, वो सीवेज को लेना बंद ही कर देंगे। आगे चले, next, a wet cohesive subgrade is most efficiently stabilized by the addition of। अगर हमारा wet cohesive subgrade है तो कैसे आप इसको इफेक्टिवली स्टेबलाइज कर सकते हैं? ऑप्शन नंबर ए में जाएं तो सीमेंट, बी में जाएं तो फ्लाई ऐश एंड सी में जाएं तो बिटुमिन एंड डी में जाएं तो लाइम। ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। तो देखें क्या आंसर्स करें यहाँ पे, 27 को डी, लाइम को आंसर्स करें। आंसर्स प्लीज, बिटुमिन को कर दें। देखो तो यहाँ पे कोई भी राइट आंसर्स नहीं कर रहे। देखो भाई बोला गया है वेट कोहेसिव सबग्रेड, उसमें क्या डालते हैं आप लोग स्टेबलाइज करने के लिए? सीमेंट को ऐड करते हो भाई, लाइम को ऐड क्यों करोगे? सबसे पहले तो सीमेंट के पास जाओगे ना। तो यहाँ पे ए आंसर्स आप लोगों का राइट होगा। अब देखो सब लोग डी डी कर रहे हैं। Next, the coefficient of uniformity for well graded gravel must be greater than. Option number A 4 5 6 7। A को राइट कर दें, बी को राइट, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करके करें। आंसर्स प्लीज फास्ट। देखते हैं कौन यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताते हैं। क्या आंसर्स मार्क करें यहाँ पे? 4, वेरी गुड। अगर देखो कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी की बात करें तो आप लोगों का वेल ग्रेडेड ग्रेवल के लिए 4 होती है, वेल ग्रेडेड सैंड की बात करें तो 6 आप लोगों को देखने को मिलती है। वेरी गुड, आगे चले। Next, to test turbidity of polluted water in the field, fill in the blanks is used. Option number A Bailey's turbidity meter, B आपका Jackson turbidity meter and C आपका turbidity tube and D turbidity rod. क्या आंसर्स मार्क करें? A B C D. Very good, काफी लोग बहुत सही आंसर्स करते हुए जो कि डेली ही करते हैं। आगे बात करें तो पॉल्यूटेड वाटर, आंसर्स मार्क करके बताएं कि बहुत ज्यादा जो पॉल्यूटेड वाटर है तो इसमें से कौन सा आप लोग यूज करते हैं? क्या बेलीज टर्बिडिटी मीटर को यूज करते हैं या जैक्सन को यूज करते हैं? Turbidity tube, turbidity rod, A B C D. तो काफी लोग बी के साथ, very good very nice. Jackson turbidity meter को आप लोग यूज करते हैं, तभी हम लोग कहते हैं कि इसको हम लोग क्या करते हैं, ड्रिंकिंग वाटर पर्पस के लिए यूज नहीं करते हैं। इसका मतलब कि जिसमें बहुत ज्यादा टर्बिडिटी होती है उसके लिए हम जैक्सन टर्बिडिटी मीटर को यूज करते हैं। आगे, the presence of gas in water is indicated by option number A foam, option number B fizzing sound, C आप लोगों का bubbles and D colour change. क्या आंसर्स मार्क करेंगे? यस, जैक्सन अबव 25 JTU या 25 ppm आप लोग कहते हैं।
Answers please fast. तो ए को राइट कर दें, बी को राइट कर दें, सी को राइट कर दें या डी को राइट कर दें। Presence of gas in water, yes, A answers आते हुए और सी। देखो उस दिन भी मैंने बताया था कि बहुत सारे बबल्स अगर मिल जाएंगे तो फोम आपका बन जाता है, ठीक है। तो यस, कुछ लोगों को याद है तो ए आंसर्स कर रहे हैं और बाकी लोग सब सी के साथ है। देखिए सी नहीं होता, बहुत सारे बबल्स आपके होंगे तो उसको एक फोम का हम लोग कहते हैं, क्योंकि गैस अगर हमें देखने को मिलेगी तो बहुत सारे बबल्स देखने को मिलेंगे, एक बबल्स देखने को थोड़ी ना मिलेगा। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। आगे, the curve use for ideal transition curve is, इसमें से कौन सा कर्व आइडियल ट्रांजिशन कर्व के लिए यूज होता है? Option number A cubic parabola, B आपका क्लोथॉइड स्पाइरल एंड सी आपका क्यूबिक स्पाइरल एंड डी आपका लेमिनिसिएट। तो ए को राइट कर दें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताएं। Answers please fast. Yes, gases को रिमूव करने के लिए एरिएशंस करते हैं। आंसर्स ए को राइट करें, बी को, सी को, डी को। वेरी गुड। देखिए अगर हम बात करें, देखो अभी भी ए आंसर्स आ रहा है, बताओ ऐसे हो आप लोग। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का जाएगा। आइडियल ट्रांजिशन कर्व की बात करें तो सबसे जो बेस्ट आप लोगों को कर्व देखने को मिलता है क्लूथॉइड स्पाइरल। आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप लोगों की स्क्रीन में, the maximum permissible limit for fluoride in drinking water is. Option number A में जाएं तो 0.1 मिलीग्राम पर लीटर, बी में जाएं तो 1.5 मिलीग्राम पर लीटर, सी में जाएं तो 5 मिलीग्राम पर लीटर एंड डी में जाएं तो 10 मिलीग्राम पर लीटर। ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। आंसर्स प्लीज फास्ट। देखते हैं कौन यहाँ पे 32 का आंसर्स करेक्ट करके बताते हैं। वेरी गुड, 1.5, वेरी गुड। तो यहाँ पे अगर मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट की बात करें तो 1.5 मिलीग्राम पर लीटर आप लोगों की फ्लोराइड की सबसे मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट होती है। इससे ज्यादा फ्लोराइड नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्या हो जाता है, बोन फ्लोरोसिस होने लग जाता है। आगे बात करें next, which one is the best method of reclamation of the alkaline soil. Option number A में जाएं तो addition of gypsum of soil, B आपका addition of gypsum to soil and leaching, and B आपका लीचिंग एंड डी आपका प्रोवाइडिंग गुड ड्रेनेज सिस्टम। तो ए को राइट कर दें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताएं। यस, एसएससी जेई के लिए तो बहुत काम की चीज है ये, सारे वन लाइनर है। Answers A B C D. Yes, option number B आते हुए वेरी गुड। देखिए ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, लेकिन बी ज्यादा अप्रोप्रिएट है। आप लोग जिप्सम को ऐड करके उसके बाद लीचिंग की प्रोसेस भी कर रहे हैं, ठीक है, या लीचिंग आप लोगों को दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर जाएगा। तो काफी लोग बी के साथ, वेरी गुड, वेल डन, बहुत बढ़िया। Next, the first watering before sowing the crop is called. आप लोगों क्या कर रहे हैं, ठीक है, जैसे आप लोगों की बिफोर सोइंग मतलब कि बोने से पहले आप लोग कौन सी फर्स्ट वाटरिंग करते हैं, तो क्या यहाँ पे कोर वाटरिंग राइट आंसर होगा या root zone depth correct answer होगा या पेलियो करेक्ट आंसर होगा या क्रॉप रेशियो करेक्ट आंसर होगा। ए को राइट करें, बी को राइट कर दें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। Answers please fast.
तो यस, यहाँ पे सभी लोग सी के साथ। अभी देखो कोर वाटरिंग के साथ भी कंफ्यूज कर रहे हो आप लोग, कोर वाटरिंग नहीं होता, बोने से पहले मतलब पेलियो इरिगेशन, लैंड में आप लोग फर्स्ट टाइम क्या कर रहे हैं, डाल रहे हैं पानी। आगे next, shrinkage of concrete is directly proportional to, हम कहें कि श्रिंकेज किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? Option number A cement content के, option number B sand content के, सी आपका एग्रीगेट कंटेंट एंड डी आपका टेम्परेचर ऑफ वाटर। तो shrinkage of concrete is directly proportional to, A को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट कर दें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करें। यस, 34 का ए आंसर्स करते हुए वेरी गुड। तो सीमेंट कंटेंट आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है, very good. Next, the radial split which are wider on the outside of the log and narrow towards the pitch are known as. Option number A star shapes, option number B annular rings and C आपका cup shapes and D आपका heart shape. तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को राइट करें। देखो बोला क्या गया है, आउटसाइड ऑफ द लॉग में तो हमें क्या दिख रहा है, वाइडर दिख रहा है and narrow it towards the pitch, इस तरीके से बन रहा है, मतलब इस तरीके से, इस तरीके से बन रहा है, इस तरीके से। तो क्या है ये, स्टार शेप्स कहेंगे या एनुलर रिंग्स कहेंगे, कप शेप कह दें या हार्ट शेप कह दें। वेरी गुड, ए के साथ देखो एक बहुत अच्छा तरीका है कि ये देखो स्टार शेप में स्टार की तरह नहीं बन रहा है, और जब हम, अ, जब हम हार्ट शेप कहेंगे तो स्टार बनता है, तो आप लोग अपोजिट याद रख सकते हैं। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। समझ रहे हो, यहाँ पे स्टार नहीं बन रहा। जब हम लोग यहाँ पे किसकी बात करते हैं, हार्ट शेप की बात करते हैं, तो वहां पे क्या बनता है, इस तरीके से स्टार आपका बनता है, इस तरीके से, इस तरीके से। क्लियर है सभी लोगों को? वो तो आप लोगों को पता ही होगा मे बी। आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, efflorescence of bricks is due to. Efflorescence bricks में किसकी वजह से हमें देखने को मिलता है? ऑप्शन नंबर ए में जाएं तो high porosity of bricks and B में जाएं तो excessive burning of bricks and C में जाएं तो high silt content in brick earth and D में जाएं तो soluble salt present in clay for making bricks. तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। तो यहाँ पे सभी लोग डी के साथ, वेरी गुड, वेरी नाइस, बहुत अच्छा, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स रेगुलर रहते हैं वही यहाँ पे सभी लोग आंसर्स कर रहे हैं, बहुत बेहतरीन आंसर्स। देखिए तो ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर होगा, वेरी गुड। आगे चलें next question, A plot of rainfall intensity versus time is called as. अगर हम रेनफॉल इंटेंसिटी एंड टाइम के बीच में ग्राफ को ड्रॉ करते हैं या हम बार चार्ट बनाते हैं तो उसको आइसोहाइट कहते हैं या हीटोग्राफ कहते हैं या मास कर्व कहते हैं या हाइड्रोग्राफ कहते हैं। ए को राइट कर दें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। रेनफॉल इंटेंसिटी वर्सेस टाइम, Isohyet, hyetograph, mass curve, hydrograph. तो देखूं तो यहाँ पे सभी लोग बी आंसर्स करते हुए प्रियंका चौधरी जी, लोकेश जी, सौरभ जी, मोनी तिवारी जी, अमित जी, नितेश कुमार जी, मानू राजपूत जी, कविता टमटा जी, बुद्धादेव नंदी जी, अजय कुमार जी। तो काफ़ी लोग यही स्टूडेंट्स हैं जो रेगुलर रहते हैं, विक्रम जी, ठीक है, Amit Singh Tomar ji, very good very good. तो देखो अगर हम बात करें तो हीटोग्राफ आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर जाएगा। क्लियर है सभी लोगों को? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप लोगों की स्क्रीन में सावेज अली जी रेगुलर रहते हैं, देवाशीष जी, ठीक है, ऋषि कुमार जी, तो ये सभी वही स्टूडेंट्स हैं, अनवर जी जो कि रेगुलर रहते हैं और अच्छे आंसर्स यहाँ पे कर रहे हैं, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the dressing of stone is done, option number A immediately after quarrying, B आपका आफ्टर सीजनिंग, सी आपका after three months of the quarrying and D just before quarrying. तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट कर दें या डी को राइट कर दें। यस, स्वामी गो जी भी यहाँ पे रेगुलर रहते हैं भाई, और लोकेश जी, सोविक जी, ठीक है, तो ये सारे स्टूडेंट्स हैं। नवी जी भी रहते ही हैं, कभी कभी रहते हैं लेकिन, ठीक है, शुभम जी रहते हैं रेगुलर। देखिए ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को, डी को, किसको राइट आंसर्स यहाँ पे करें? Yes, immediately after quarrying, option number A. Dressing of stone कब करते हैं आप? जब क्वेरिंग के बाद आप लोग करते हैं, तो right answer option number A. Fourteen, Lysimeter is used for the measurement of option number A infiltration, B interception, C evaporation, D evapotranspiration. A को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। यस, इंजीनियर सौरभ सिंह जी भी रेगुलर रेगुलर रहते हैं, ठीक है। तो काफी स्टूडेंट्स हैं जो कि मुझे खुद भी नेम पता है आप लोगों के कि रेगुलर रहते हो आप लोग। Answers please fast. Yes, Kavita Tamta ji भी रेगुलर रहती है भाई, सही बात है। आंसर सब लोग कर रहे हैं option number D, very good. तो यहाँ पे देखो लेसीमीटर की बात करते हैं तो इवेपो ट्रांसपिरेशन के लिए आप लोगों का यहाँ पे यूज होता है। क्लियर है? तो कभी गलत नहीं करेंगे, इवेपोरेशन के साथ पैन में जाएंगे। लेसीमीटर को कभी इवेपोरेशन मत मार्क करना क्योंकि यूथ की बुक में भी लिखा है, ठीक है, काफी बुक्स में गलत मिलेगा, तो आंसर्स आप लोग हमेशा राइट मार्क करेंगे। Next question, a gauge mortar is obtained by adding which of the following ingredients to the cement? Option number A sand alone, and B आपका सैंड एंड सुर्खी, एंड सी आपका sand and lime, and D आपका सुर्खी अलोन। तो ए को राइट करें, बी को राइट कर दें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट कर दें। तो देखो मोनी तिवारी जी भी रेगुलर रहती हैं, ठीक है, मानू राजपूत जी रेगुलर रहते हैं, स्वामी घोष जी रेगुलर रहते हैं, देवाशीष जी, शुभम जी, तो काफ़ी लोग हैं जो रेगुलर रहते हैं, बहुत अच्छी बात है, इसलिए आंसर्स भी करेक्ट कर रहे हैं। देखिए आंसर्स करके बताएं गेज मोटार, ठीक है, तो सभी लोग भाई साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहें और आंसर्स करके बताएं।
यस, और सबसे पहले भाई अजय अजय कुमार जी सबसे पहले शेयर करते हैं और सबसे फर्स्ट में भी क्लास में आते हैं भाई, वो तो बिल्कुल ही रेगुलर रहते हैं, लास्ट तक रेगुलर रहते हैं। आंसर्स प्लीज, ए को राइट करें, बी को, सी को, डी को। वेरी गुड, सब लोग मैक्सिमम लोग यहाँ पे सी के साथ। Sand and lime, a gauged mortar is obtained by adding which of the following ingredients? Sand and lime यहाँ पे आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप लोगों की स्क्रीन में, आंसर्स करके बताएं। What is the ratio of maximum shear stress to the average shear stress for a circular section? Option number A को बात करें, दो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, बी यहाँ पे टू बाई थ्री होगा, सी यहाँ पे फोर बाई थ्री होगा and D three by four होगा। तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट करें। यस, बहुत अच्छे स्टूडेंट्स हैं आप भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है, तभी तो अच्छे आंसर्स भी यहाँ पे मिल रहे हैं आप लोगों की तरफ से। Answers please. Maximum shear stress to the average shear stress circular section के लिए दो या two by three, four by three, three by four. Regular वालों के लिए इन्वायरमेंट करवा दो, ठीक है भाई। रेगुलर वालों की तो हम लोग फरमाइश से बिल्कुल उनकी हाँ, याद रखते हैं कि उनको क्या कराना है क्या नहीं कराना है। वेरी गुड, सी आंसर्स कर रहे हैं आप, very nice. Option number C यहाँ पे करेक्ट आंसर। आगे, a combined sewer is one which transports. Combined sewer में क्या क्या आपका कॉम्बिनेशन होता है? डोमेस्टिक सीवेज के साथ साथ क्या कॉम्बिनेशन होता है? Option number A storm water, B के साथ इंडस्ट्रियल वाटर, सी के साथ overhead flow and D industrial waste and storm water. क्या आंसर्स मार्क करेंगे? प्रियंका चौधरी जी भी रेगुलर रहती हैं, मोनी तिवारी जी रेगुलर रहती हैं, नितेश कुमार जी भी रेगुलर रहते हैं काफी हद तक, ठीक है, तो सभी लोग यहाँ पे रेगुलर रहते हैं। और आंसर्स करके बताएं कि कंबाइंड सीवर में आप लोग क्या आंसर्स करेंगे? ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को राइट करें। आज गलत मत कर देना ये 43 क्वेश्चन। वेरी गुड, देखो जो मेरी क्लास में रेगुलर रहते हैं डी के साथ, वेरी नाइस, और बाकी स्टोम वाटर के साथ है। बताओ कहीं पढ़ा पढ़ा है कि कंबाइंड सीवर में सिर्फ स्टोम वाटर होता है? देखो डोमेस्टिक भी होता है, इंडस्ट्रियल भी होता है, स्टोम वाटर भी होता है। तो right answer is option number D. Next, the moisture tension for a soil is 8 ATM, the soil is then at option number A permanent wilting point, B field capacity, C optimum moisture content, D equivalent moisture. तो ए को राइट आंसर्स करें, बी को राइट आंसर, सी को राइट आंसर्स या डी को यहाँ पे हम लोग राइट आंसर्स करें। बताएं भाई किसको आंसर्स करें? यस, मुझे भी आप लोगों के नेम याद है भाई, जो रेगुलर रहते हैं मुझे उनके नेम याद है। और आंसर्स करके बताएं भाई सभी लोग, और वीडियो को साथ ही साथ लाइक शेयर करते रहें। तो 8 एटीएम आप लोगों का मॉइस्चर टेंशन है, बोला गया है सॉइल कौन सी पोजीशन में होगी, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट में, ए को बी सी डी। तो यहाँ पे देखो ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट आंसर्स कर रहे हो, अरे भाई अरे भाई 45 का C, very good very good, B भी आ रहा है, फील्ड कैपेसिटी, अरे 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 वेरी गुड वेरी गुड। क्या आंसर्स मार्क करेंगे भाई, कैसे गलत कर सकते हो भाई ये?
बोला गया है सेवन एटीएम से थर्टी टू एटीएम में क्या होता है? देखो किसी का भी राइट आंसर नहीं आ रहा। ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट कह रहे हैं सब लोग, फील्ड कैपेसिटी कह रहे हो, अरे भूल गए आप लोग सबका सब। देखो परमानेंट विल्टिंग हम लोग जब बात करते हैं तो देखो हम लोग क्या कहते हैं, फील्ड कैपेसिटी में one by ten ATM to one by three ATM आप लोगों को देखने को मिलता है। परमानेंट विल्टिंग पॉइंट में बात करें तो seven ATM to thirty two ATM होता है। भाई कैसे गलत कर रहे हो, ये तो बहुत बार क्वेश्चन करा दिए। आंसर्स ऑप्शन नंबर ए, किसी का भी ए नहीं आया, अच्छा बाद में आया। देखिए next, The stress level below which a material has a high probability of not failing under reversal of stress is known as option number A endurance limit, B creep, C आप लोग का elastic limit and D proportional limit. Answers please. आप लोगों से बोला गया ऐसा कौन सा स्ट्रेस लेवल होता है जिसके नीचे अगर हम बात करें तो हाई प्रोबेबिलिटी होती है आपकी रिवर्सल ऑफ स्ट्रेस की। तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट कर दें। यस, कविता टमटा जी का सही था, वेरी गुड। तो ऐसे गलत नहीं करो भाई। आगे क्या करें यहाँ पे आंसर्स, यस यहाँ पे सभी लोग ए के साथ, वेरी गुड। एंड्योरेंस लिमिट आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आगे चलें next question, Creep of a material is property indicated by option number A plastic strain with time at constant load, B आपका elastic strain with time at constant load, C आपका plastic strain with time at varying load and D elastic strain with time at varying load. Answers please fast. <clears throat> तो क्या आंसर्स मार्क करें 46 को, देखते हैं क्या आप लोग आंसर्स मार्क करते हैं। ठीक है, A answers, very good. Plastic strain with time at constant load आप लोगों का क्रीप ऑफ मटेरियल कहलाता है। अभी बी के साथ भी, अरे भाई बी नहीं, इलास्टिक स्ट्रेन नहीं होता आप लोगों का। जब भी क्रीप से डिफॉर्मेशन जितना भी देखने को मिलता है फिर वो ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आता आपका, तो क्या होगा हमेशा plastic strain with time at constant load. आगे, As recommended by C charts, the radius of the influence is option number A inversely proportional to the drawdowns, B आप लोगों का linearly proportional to drawdowns and C आप लोगों का independent of drawdowns and D आपका proportional to square root of drawdowns. तो A को राइट करें, B को राइट करें, C को राइट करें या यहाँ पे D को राइट कर दें। देखते हैं इसका आंसर्स क्या बताते हैं आप लोग। देखो सी चार्ट इक्वेशन इस तरीके से होती है भाई, 3000 S under root of K होती है। तो रेडियस ऑफ इन्फ्लुएंस ये आप लोगों का, ये आप लोगों का ड्रॉ डाउन है, तो क्या ऐसा प्रोपोर्शनल देखने को मिल रहा है? अब बताओ A D different different answer. देखो यहाँ पे लीनियरली प्रोपोर्शनल हमें देखने को मिलता है ऑप्शन नंबर बी। ये देखो ये एस है आपका ड्रॉ डाउन, ये रेडियस ऑफ इन्फ्लुएंस है, तो इन दोनों का कैसा रिलेशन है, प्रोपोर्शनल है। आगे next, The design value for the stopping sight distance for a two-lane two-way traffic would be option number A half of the SSD, B equal to the stopping sight distance, C twice the stopping sight distance and D thrice the stopping sight distance. तो A को राइट करें, B को राइट करें, C को राइट करें या D को यहाँ पे राइट आंसर्स करें। <coughs> देखते हैं आप लोग क्या आंसर्स करके बताते हैं। यहाँ पे बोला गया देखो stopping sight distance two lane two way traffic, दो ही लेन है और दो ही ट्रैफिक है, तो स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस किसके इक्विवेलेंट हो जाएगी? यस, बी के साथ हैं काफी लोग, वेरी गुड, और कुछ सी के साथ भी हैं। देखो यहाँ पे जो आप लोगों का राइट आंसर जाएगा वो जाएगा option number B, equal to the stopping sight distance. आगे 49th question, as per the latest IRC guidelines for the designing flexible pavement of CBR method, the load parameter required is. Option number A में जाएं तो आप लोगों को दिया गया है number of commercial vehicles per day, B आप लोगों को दिया गया है cumulative standard axles in MSA, and C आप लोगों को दिया गया है equivalent single wheel axle load, and D आपको दिया गया है नंबर ऑफ व्हीकल्स ब्रैकेट में ऑल टाइप्स ड्यूरिंग डिजाइन लाइफ। तो ए को राइट आंसर्स करें, बी को, सी को, डी को। आंसर्स प्लीज फास्ट। 49 का डी आ रहा है भाई, बताओ। देखो अगर बात करें तो आप लोगों का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। काफी ए के एग्जाम्स में बहुत बार क्वेश्चन आया है ये। पहले इसका आंसर्स काफी टाइम तक पहले number of commercial vehicles per day जाता था, फिर कोड रिवाइज हुआ, उसके बाद cumulative standard axles in MSA में जाने लग गया, मिलियन स्टैंडर्ड एक्सियल्स। तो answer should be option number B, गलत मत करना। Next, Which one of the following method in the design of rigid pavement? Option number A, CBR method, B, group index method, C, Westergaard method and D, McLeod method. तो rigid pavement की डिजाइन के लिए यहाँ पे कौन सी मेथड आप लोगों की है? Answers please fast. भाई बी ही करेक्ट आंसर्स होगा, एग्जाम में बी ही आंसर्स को करके आना। <coughs> सॉरी, आंसर्स प्लीज, क्या करें यहाँ पे? Westergaard method, very good. Westergaard method आप लोगों की क्या होती है? रिजिड पेमेंट के लिए होती है। 50 क्वेश्चंस तक हम लोग पहुंच गए और ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर्स होगा। वेरी गुड। आगे next question, sewage treatment in oxidation pond is accomplished primarily by. Sewage treatment में जो भी ऑक्सीडेशन पॉन्ड होता है तो वहां पे हमें क्या देखने को मिलता है? Option number A algal bacterial symbiosis and B algal photosynthesis only, C bacterial oxidation only and D chemical oxidation only. तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को राइट करें। अब भाई इसको थोड़ा सा आप लोग अच्छे पिक्चर में देख लेना क्योंकि काफी छोटा लिखा हुआ है। वेरी गुड, ए आंसर आता हुआ, ठीक है, एल्गल बैक्टीरियल सिम्बायोसिस, ठीक है, तो सिम्बायोटिक रिलेशन देखने को मिलता है एल्गीज एंड बैक्टीरियाज का। आगे, some of the non-toxic normally found in natural water are option number A arsenic, lead, mercury, B calcium, sodium and silver, C cadmium, chromium and copper and D iron, manganese and magnesium. तो A को राइट करें, B को राइट करें, C को राइट करें या D को राइट करें। यस, एल्गल बैक्टीरियल सिम्बायोटिक रिलेशनशिप हमें देखने को मिलता है। ऐसा हम लोगों ने क्यों कहा? क्योंकि क्या होता है कि जो भी आपकी एल्गीज हैं वो क्या कर रहे हैं, फोटोसिंथेसिस की रिएक्शंस कर रहे हैं, तो इसमें क्या वो क्या कर रहे हैं, ऑक्सीजन को रिलीज कर रहे हैं, और जो भी बैक्टीरिया उनको ऑक्सीजन चाहिए पार्टिकल्स को डिकम्पोज करने के लिए, तभी हम लोगों को यहाँ पे जो रिलेशन देखने को मिलता है एल्गल बैक्टीरियल सिम्बायोटिक रिलेशनशिप देखने को मिलता है। इसका क्या आंसर्स मार्क करें? वेरी गुड, सब लोग डी के साथ, well done. Iron, manganese and magnesium आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नॉन टॉक्सिक बोला गया। अनवर जी भी भाई रेगुलर स्टूडेंट रहते हैं भाई, रेगुलर रहते हैं। Next, for filled rivets the permissible stresses are reduced by what percentage? Option number A दस परसेंट, बी पंद्रह परसेंट, सी पच्चीस परसेंट एंड डी पांच परसेंट। ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे हम लोग राइट आंसर्स करके बताएं। देखते हैं क्या राइट आंसर्स आता है। ठीक है, तो सभी लोग भाई वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहें, साथ ही साथ आगे आंसर्स भी करके बताएं। Yes, algal provide food and bacteria and fungi eat their food. Yes, इसका ये भी एक तरीका है जो मैंने आप लोग को एक्सप्लेन करा। यस, ऑप्शन नंबर ए के साथ बिल्कुल कैसे गलत कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर। आगे, in a diamond riveting for a plate of width B and rivet diameter D, the efficiency of the joint is given by option number A B minus D upon B, B minus 2D upon B and C B minus D upon D and D B minus 2D upon D। तो क्या आंसर्स मार्क करेंगे यहाँ पे? ए को राइट कर दें, बी को राइट करें, सी को राइट कर दें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताएं। आंसर्स प्लीज फास्ट। 53 का ए, यस। अब 54 का क्या आंसर्स मार्क करेंगे? Very good, very good. Yes, 54 में ए के साथ भाई बहुत बेहतरीन, और जो डी के साथ है भाई वो गलत कर जाएंगे एग्जाम में भी। ये क्वेश्चन एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, आज पता नहीं कितनी बार ये पूछा गया है। ठीक है, याद रखना ये बी की जगह कभी कभी पी आ जाता है, तो P minus D upon P या B minus D upon B, clear है? ए आपका करेक्ट आंसर। आगे, Unconfined compressive strength of the clay soil is 15 kilonewton per meter square. Calculate cohesion between particles. तो 7.5 को राइट आंसर्स मार्क करें, 10 को, 15 को, 20 को। तो ए को राइट कर दें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करें। आंसर्स प्लीज। 5 55 का आंसर्स करके बताएं सभी लोग। अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ दी है 15 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, बोला गया है कोहेजन बिटवीन पार्टिकल्स, तो 7.5 आपको करेक्ट करें, 10 को, 15 को या 20 यहाँ पे राइट आंसर्स करें। यस, 55 का ए आंसर वेरी गुड। तो आपको पता है कि अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ये है, तो सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, unconfined compressive strength divided by 2, तो क्या आ जाएगा 7.5। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर। बहुत बेहतरीन आंसर्स करते हुए सभी लोग।
आगे चलें, next question, Which one of the following aggregates gives a maximum strength in concrete? Option number A, rounded aggregates, B, elongated aggregates, and C, flaky aggregates, and D, cubical aggregates. तो A को राइट आंसर्स मार्क करें, B को राइट आंसर्स मार्क करें, C को या D को। A, B, C, D. Answers please fast. क्या करें 56 का आंसर? तो डी आंसर्स करते हुए सभी लोग, अरे बी भी कर रहे हो। एलोंगेटेड एग्रीगेट्स को मैक्सिमम स्ट्रेंथ कहते हैं, नहीं, एलोंगेटेड एग्रीगेट्स मतलब आप लोग का क्या है, एंगुलर एग्रीगेट्स, ठीक है। नहीं, एलोंगेटेड एग्रीगेट्स तो अलग ही हो गया आप लोगों के, फ्लैकी और एलोंगेटेड दो अलग अलग नहीं कहते आप लोग, ठीक है। तो क्या आंसर जाएगा, क्यूबिकल। क्या आप लोग भाई कंफ्यूज ना करो एलोंगेटेड के साथ। तो ऑप्शन नंबर डी, ये फ्लैकी और एलोंगेटेड तो इनको तो बहुत आपने देखा भी है, मैंने बताया भी कि 1.8 इंटू मेन डायमेंशंस करके लेते हैं। राउंडेड एग्रीगेट आपका वर्केबिलिटी में अच्छा होता है, क्यूबिकल मतलब आपका एंगुलर एग्रीगेट्स है। तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी। आगे next, What is the minimum number of longitudinal bars provided in a reinforced concrete column of circular cross section? जब हम सर्कुलर क्रॉस सेक्शन की बात करते हैं तो मिनिमम कितने नंबर ऑफ लॉन्गिट्यूडनल बार्स आप लोग यूज करते हैं? क्या 4 यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, या 6 या 5 या 8? A B C D. Answers please fast. Yes, A for good workability and D for strength. Very good. आगे देखिए, अगर हम बात करें तो यहाँ पे सभी लोग बी आंसर्स करते हुए, बेहतरीन, बहुत बढ़िया। देखो अगर हमसे बोला गया है सर्कुलर क्रॉस सेक्शन तो आप लोगों का क्या चला जाएगा, सी जाएगा। जब हम लोगों से बोला जाता है रेक्टेंगुलर तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए 4 जाता। आगे next, which one of the following is the correct range of fineness modulus of medium sand usable in preparing cement mortar? Option number A 1.5 to 2.2, B 2.6 to 2.9, C 2.9 to 3.2 and D 5.5 to 6.5. Answers क्या मार्क करें यहाँ पे? ए को राइट मार्क करें, बी को राइट मार्क करें, या सी को या डी को राइट मार्क करें, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहें साथ ही साथ और आंसर्स करके बताएं। क्या आंसर्स मार्क करें यहाँ पे? यस, सभी लोग बी के साथ, वेरी गुड। सोविक जी, नितेश जी, मोनी तिवारी जी, अनवर जी, बुद्धादेव नंदी जी, अजय कुमार जी, वेरी गुड। तो देखें यहाँ पे तो आप लोगों का जो करेक्ट आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखते हैं 2.2 टू 2.6 ये हो गया फाइन, 2.6 टू 2.9 ये हो गया मीडियम, और ये हो गया 2.9 टू 3.2 आप लोगों का हो गया कोर्स। इस तरीके से आप लोगों का देखने को मिलता है। Next, Which of the following type of soil is transported by gravitational forces? Very good. Option number A, loess कहते हैं, टेलिस कहते हैं, ड्रिफ्ट कहते हैं, ड्यून सैंड कहते हैं। ए को राइट आंसर्स मार्क करें, बी को कर दें, सी को कर दें या डी को यहाँ पे हम लोग राइट आंसर्स मार्क कर दे। Very good, zone one coarse sand, बहुत बढ़िया। क्लास ही की चीजें याद आ रही हैं आप लोगों को, ऐसी एग्जाम में भी आ जाए तो बस सारे क्वेश्चंस आप लोगों के करेक्ट हो जाएं। आंसर्स करके बताएं ए बी सी डी। तो टेलिस के साथ सभी लोग, अमित सिंह तोमर जी, स्वामी घोष जी very good, Priyanka Chaudhary ji very nice, ठीक है, अनवर जी, सावेज अली जी, ठीक है, शुभम जी, अजय कुमार जी, तो सभी लोग यहाँ पे आंसर्स करते हुए, देवाशीष जी वेरी गुड। तो टेलिस आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर्स, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर्स। आगे, the uniformity coefficient of the slow sand filter is generally option number A तीन, one point six, one point six five, one point seven. क्या आंसर्स मार्क करें? आज क्वेश्चन सब इजी हैं। अब भाई आज सारे क्वेश्चंस वो है ना रिवीजन राउंड में, अगर इसमें न्यूमेरिकल्स वगैरह डाल दिए होते तो फिर नहीं होते, ठीक है। तो ये करने भी बहुत जरूरी है क्योंकि इनमें भी क्या होती है, सिली सिली मिस्टेक्स हो जाती है। तो ए को राइट मार्क करें, बी को राइट मार्क करें, सी को राइट मार्क करें या डी को यहाँ पे राइट मार्क करें। बोला गया आप लोगों से uniformity coefficient of slow sand filter, तो सी यू की वैल्यू क्या होती है स्लो सैंड फिल्टर की? तीन, एक दशमलव छह, एक दशमलव छह पांच, एक दशमलव सात। यस, सभी लोग ए के साथ, वेरी गुड। जब स्लो सैंड फिल्टर की हम बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं थ्री टू फाइव, और जब हम लोग रैपिड सैंड फिल्टर की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं one point two to one point six. आगे next question, the base material for distemper is option number A chalk, B lime, C clay, D lime putty. A को आंसर करें, बी को, सी को, डी को। बेस मटेरियल डिस्टेम्पर का पूछा गया। यस, फिर न्यूमेरिकल्स का भी रखेंगे, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट बना के रखें। अब कुछ बच्चे हैं जो पढ़ते हैं भाई, उनके लिए तो करना ही पड़ेगा, अब जो नहीं करना चाहते हैं फिर उनके लिए हम सोचते भी नहीं। आंसर्स करके बताएं भाई इसका क्या राइट आंसर होगा। Base material of distemper is, very good, option number A के साथ सभी लोग चौक यहाँ पे आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? आगे चलें 62, when the PO value of water is 5, कहने का मतलब है कि टोन वैल्यू आप लोगों की क्या दी गई है, 5 दी गई है। टोन वैल्यू हमारी 5 दे दी है। बोला गया then it has, option number A के साथ जाए तो नो परसेप्टेबल ऑर्डर, बी के साथ जाए तो डिस्टिंक्ट ऑर्डर, डिस्टिंक्ट कलर दिया गया है तो डिस्टिंक्ट ऑर्डर आप लोग लिख सकते हैं इसको, ठीक है। फेंट ऑर्डर आप लोग लिख सकते हैं। Extremely strong odour, A B C D, क्या आंसर्स मार्क करें 61 क्वेश्चंस का। Answers please fast. 62, yes very good. D answers करते हुए ऋषि कुमार जी, देवाशीष जी, नीतीश कुमार जी, सोविक जी, अमित सिंह तोमर जी, इंजीनियर सौरभ सिंह जी, मोनी तिवारी जी, सभी लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आंसर्स करते हुए। पीओ वैल्यू की 5 की बात करें तो यहाँ पे जो आप लोग का करेक्ट आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी। आगे चलें next, A check dam is option number A flood control structures, B soil conservation structures, C river training structures, D water storage structure. तो चेक डैम किसके लिए आप लोगों का यूज होता है? ऑप्शन नंबर ए को करेक्ट करें, बी को, सी को, डी को।
बिल्कुल भाई इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग पढ़ा देंगे भाई, टेंशन ना लो, हमने देख लिया आपका कमेंट भाई, देख लिया। आंसर्स करके बताएं कि क्या यहाँ पे check dam is option number A को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें, डी को राइट करें। अरे भाई जो सब्जेक्ट चल रहे हैं वो तो पढ़ो आप लोग, सोम सर्वे तो पढ़ने आते नहीं हो आप लोग, देखती तो हूँ मैं आप लोगों को, तो सब्जेक्ट में आप लोगों का इंटरेस्ट दिखता नहीं है, ठीक है। तो फिर सब्जेक्ट स्टार्ट करने से फ़ायदा क्या है, फिर टीचर अकेले थोड़ी ना पढ़ाएगा बताओ। और ऑनलाइन के स्टूडेंट्स को तो हम लोग कह भी नहीं सकते कि आओ आप लोग, सबकी अपनी अपनी मर्जी है, पढ़ना चाहते हैं तो आते हैं, नहीं पढ़ना चाहते तो नहीं आते हैं। ऑफलाइन में तो बच्चा रहता ही रहता है क्लास में, ठीक है, तो कुछ भी पढ़ाओ तो पढ़ेगा पढ़ेगा, लेकिन आप लोगों के साथ ये नहीं है कि हम लोग ज़बरदस्ती कर सकते हैं। तो सब्जेक्ट स्टार्ट कर दिया फिर आप लोग गायब हो जाओ तो क्या फ़ायदा है बताओ। आंसर्स यहाँ पे देखें तो बी आंसर्स करते हुए वेरी गुड। देखो भाई अगर हम चेक डैम के साथ जाएं तो पहली बात मेडिसी की बुक्स में देखोगे तो फ्लड कंट्रोल स्ट्रक्चर दिया गया है, फिर देखोगे तो वाटर स्टोरेज स्ट्रक्चर भी इसका आंसर है, फिर इसका सॉइल कंजर्वेशन। पहली बात तो फ्लड कंट्रोल स्ट्रक्चर नहीं हो सकता जो कि दिया गया है बुक्स में, गलत है। Soil conservation and structure and water storage structure में दोनों में बहुत ज़्यादा वो है। तो देखो अगर हम बात करें तो दोनों में मोर अप्रोप्रिएट जाएगा सॉइल कंजर्वेशन स्ट्रक्चर। आगे next, in plane tabling the instrument use to measure horizontal and vertical directly, vertical and horizontal distance को हम डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं? ऑप्शन नंबर ए प्लेन एलिडेट बोलते हैं, बी टेलीस्कोपिक एलिडेट बोलते हैं, टैकोमीटर बोलते हैं या क्लाइनोमीटर बोलते हैं। तो ए को राइट आंसर करें, बी को, सी को, डी को आंसर करें। किसको राइट आंसर करें भाई बताओ? यस, लोगों का सब्जेक्ट में रुझान कम है, सही बात है भाई। देखो आप लोगों को पता है कि प्रदीप सर इतना अच्छा पढ़ाते हैं आप लोगों को सर्वेइंग और सोम, ठीक है, तो स्टूडेंट्स रहते ही नहीं है, तो टीचर का भी फिर मोटिवेशन लेवल बताओ, जब स्टूडेंट्स दिखते हैं तो फिर नया नया कंटेंट देने का भी मन करता है, और फिर जब स्टूडेंट्स दिखते ही नहीं है तो फिर क्या दें। तो इसीलिए हम लोगों ने देखा है कि आप लोगों का सब्जेक्ट्स में मन ही कम है, तो भाई अब आप लोग क्या करो कि आप लोग क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है। आंसर्स करके बताएं ए बी सी डी। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि सभी लोग बी के साथ, वेरी गुड। टेलीस्कोपिक एलिडेट आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर होगा। हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल डिस्टेंस को आप डायरेक्टली मेजर करते हैं। आगे चलें next question. A sewer which receives discharge of number of house sewer is called common sewer, trunk sewer, lateral sewer, branch sewer. बोला गया है देखो ये है, ये घरों में सीवर है, ये हाउस होल्ड सीवर्स है आप लोगों का, इन सबको ये कैरी कौन कर रहा है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये सब क्या है, ठीक है। जो ये नंबर ऑफ हाउस सीवर्स में जो डिस्चार्ज है इन सबको कैरी करके कौन ला रहा है, क्या ये कॉमन सीवर हम इसे कहते हैं, या ट्रंक सीवर हम इसे कहते हैं, या लेटरल सीवर हम इसे कहते हैं, या ब्रांच सीवर हम लोग इसे कहते हैं। Answers please fast.
Answers please. तो यहाँ पे मैं देखूँ तो ऑप्शन नंबर सी करते हुए सभी लोग, सौमिक जी, रवि जी, प्रियंका जी, सावेचली जी, अजय कुमार जी, ठीक है, तो सभी नवी जी, रवि जी, सोविक जी, ठीक है, तो सभी लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, option number C, very good. तो सी आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। Next question, The process of purifying water by passing it through a bed of fine granular material is. Option number A screening को राइट आंसर मार्क करोगे, फिल्ट्रेशन को राइट आंसर मार्क करोगे, या सी आप लोग कोगुलेशन को राइट आंसर मार्क करोगे, या सेडिमेंटेशन को आप लोग यहाँ पे राइट आंसर्स मार्क करेंगे। किसको राइट आंसर्स मार्क करोगे भाई? Answers please. अब भाई सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। Purifying water by passing it through a bed of fine granular material. Yes, बिल्कुल कराएँगे भाई, मैराथन करवाएँगे इन्वायरमेंट ऑफ फ्लूइड की। देखिए यहाँ पे सभी लोग फिल्टरेशन के साथ बहुत बेहतरीन, स्क्रीनिंग कभी मत मार्क कर देना भाई। स्क्रीनिंग मतलब होता है लार्ज फ्लोटिंग मैटर्स को जब आप लोग रोकते हैं, जैसे कोई ट्री की ब्रांच है या कोई डेड एनिमल्स है उसको आप लोग रोक रहे हैं तो स्क्रीनिंग। फिल्टरेशन तो ऑब्वियसली जो रैपिड सैंड फिल्टर है वो है, क्या करते हैं उसमें हम लोग क्या करते हैं, फाइन ग्रैनुलर मटेरियल यूज करते हैं, सैंड, कोर्स सैंड, ठीक है, उसकी यूज करते हैं। वेरी गुड, तो बी के साथ सभी लोग आगे। Which of the following is a not a coagulating agent? इसमें से बोला गया है कि कौन सा कोगुलेंट्स नहीं है। ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएँ तो फेरिक क्लोराइड, बी के साथ जाएँ तो ferric sulphate and A, sorry इसको सी कर लेना और इसको डी कर लेना भाई, ठीक है। सी आपका एल्यूमिनियम सल्फेट एंड डी आपका कॉपर सल्फेट। तो इसमें से कौन सा कोगुलेटिंग एजेंट नहीं है? तो आंसर्स करके बताएँ A B C D. Yes, आप लोग क्या करते हैं, स्क्रीनिंग को 45 डिग्री के एंगल में रखते हैं जिससे कि एरिया बढ़ जाए आप लोगों का और वेलोसिटी रिड्यूस हो जाए, तो पार्टिकल्स अच्छे से आप लोग क्या कर सके, वहां पे स्क्रीन कर सके। आंसर्स प्लीज फास्ट, देखते हैं कौन यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताते हैं। तो सभी लोग डी के साथ, very good, very nice. Amit Singh Tomar ji correct answers करते हुए, नितेश कुमार जी, मोनी तिवारी जी, सोनाली जी ए आंसर्स कर रही हैं, सौमिक जी डी आंसर्स, कविता टमटा जी। तो देखें तो यहाँ पे सभी लोग ऑप्शन नंबर डी आंसर्स कर रहे हैं। कॉपर सल्फेट आप लोगों का यहाँ पे राइट आंसर होगा। कॉपर सल्फेट बेसिकली एल्गाइज को रिमूव करने के लिए आप लोग यूज करते हैं, कोगुलेट्स के लिए यूज नहीं करते हैं। तो ferric chloride, ferric sulphate waste water में जा सकते हैं। एल्यूमिनियम सल्फेट या एलम की बात करें तो आप लोग वाटर, जो सिंपल वाटर होता है आप लोगों का, ठीक है, रॉ वाटर कह सकते हैं, उसके लिए आप लोग यूज करते हैं। Next, if the height of the triangle is h, then at what a distance from the neutral axis the maximum shear stress will be? Option number A h by 3 पे एक्ट करेगा मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस, या h by 2 पे एक्ट करेगा, या 2h by 3 पे करेगा, या 3h by 4 पे करेगा। तो A को राइट आंसर्स करें, B को राइट आंसर्स करें, C को राइट आंसर्स करें, या D को यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताएं। तो सभी लोग प्लीज आंसर्स करके बताएं और सभी लोग भाई वीडियो को थोड़ा सा लाइक शेयर भी करते रहें और आंसर्स करके बताएं।
देखिए सभी लोग एच बाई टू के साथ, वेरी नाइस। तो ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर्स। तो काफी लोग करेक्ट आंसर्स करते हुए, नीतीश कुमार जी, अमित जी, अनवर जी, सभी लोग यहाँ पे बी आंसर्स कर रहे हैं, वेरी गुड। आगे चलें, next, pick up the hypabyssal rock from the following. क्या ग्रेनाइट आपकी हाइपेबेसल रॉक है, या डोलराइट आप लोगों की हाइपेबेसल रॉक है, या बेसाल्ट आप लोगों की हाइपेबेसल रॉक है, या D all of the above. A को राइट करें, बी को राइट कर दें, सी को राइट कर दें, या डी को यहाँ पे राइट कर दें। Answers please fast. Hypabyssal rock कौन सी होगी? A, B, C, D. Yes, तो सभी लोग बी के साथ अभी तो आ रहे हैं आंसर्स। तो स्वामी गो जी बी आंसर्स करते हुए, लोकेश जी, मानू राजपूत जी, लोकेश जी, अजय कुमार जी, वेरी गुड। तो हम बात करें तो डोलराइट आप लोगों की हाइपेबेसल रॉक होती है, ग्रेनाइट की बात करें तो प्लूटोनिक रॉक है, बेसाल्ट की बात करें तो वोल्केनिक रॉक। आगे next question, the shape of the brick gets deformed due to rain water falling on the hot brick. This defect is known as option number A chuffs, B bloating, C nodules and D lamination. A को आंसर्स मार्क करें, बी को, सी को, डी को। बोला गया है कि आप लोगों की जो ब्रिक का शेप है वो डिफॉर्म हो जाता है जब रेन वाटर आपका पड़ता है किसी हॉट ब्रिक में, ठीक है। तो उसका जो भी डिफॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है उस डिफेक्ट को आप लोग क्या बोलते हैं? तो ए को राइट कर दें, बी को, सी को, डी को। तो सभी लोग 70 क्वेश्चंस, भाई 60 नहीं है ये 70 है, ठीक है। तो 70 क्या है यहाँ पे देखें तो option number A very good, Moni Tiwari ji A answers करते हुए, ठीक है, कविता टमटा जी, सोनाली जी, ठीक है, वेरी गुड, अजय कुमार जी। तो सभी लोग यहाँ पे ए आंसर्स कर रहे हैं, nice nice. Next, Julius formula holds good only for, Julius formula किसके लिए आपका गुड होता है? शॉर्ट कॉलम के लिए, long column, weak column, medium column. तो ए को राइट आंसर मार्क करें, बी को कर दें, सी को कर दें या डी को कर दें। Julius formula holds good only for 71 को क्या करेंगे आप? यूलियस फार्मूला किसके लिए होल्ड करता है? लॉन्ग कॉलम के लिए, शॉर्ट कॉलम के लिए, किसके लिए? तो देखो सभी लोग 71 की अगर हम बात करें तो 71 बी के साथ सब जाते हुए, वेरी गुड। यूलियस फार्मूला आपका होल्ड करता है लॉन्ग कॉलम्स के लिए, तो ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का यहाँ पे right answer. 72, Slenderness ratio of the lacing bar for the compression member should not exceed. Option number A 125, B 135, C 145 and D 155. तो A को आंसर्स मार्क करें, B को आंसर्स मार्क करें, C को मार्क कर दें या D को यहाँ पे मार्क कर दें। तो आप लोगों ने बताना है कि 72 को हम लोग यहाँ पे कौन से आंसर्स को मार्क करें, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहो भाई साथ ही साथ, और आंसर्स करके बताएं।
यस, सोविक जी का आंसर आते हुए सी, शुभम जी का सबसे पहले आंसर सी, और फिर सभी लोग यहाँ पे 145 आंसर्स कर रहे हैं। वेरी गुड। लेसिंग की अगर हम बात करें तो स्लेंडरनेस रेशियो आप लोगों को 145 देखने को मिलता है। आगे चलें next, Which of the following sewage treatment method has inherent problems of the odor, ponding and fly nuisance? Odor, ponding, fly nuisance की प्रॉब्लम किसमें हमें देखने को मिलती है? Option number A UASB system, activated sludge process, C आपका ट्रिकलिंग फिल्टर्स एंड डी आपका स्टेबलाइजेशन पॉन्ड। तो ए को राइट करें, बी को राइट करें, सी को राइट करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करके बताएँ। किसमें मिलती है आप लोगों को odour, ponding and fly nuisance की प्रॉब्लम हमें किसमें देखने को मिलती है? ए बी सी डी। तो 73 का आंसर्स करके बताएँ सभी लोग। देखिए अगर हम बात करें तो यहाँ पे अमित सिंह तोमर जी सी के साथ, तो सभी लोग सी के साथ, अजय कुमार जी, नवी जी बी के साथ, ठीक है, आधे लोग एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस के साथ, गलत है भैया activated sludge process. Trickling filter जिन्होंने भी सी आंसर्स करा है वेरी गुड। तो आप लोग एक जैसे ही आंसर्स करते हैं, ये मैंने पहले भी कराया था तो भी आप लोग एक्टिवेटेड स्लज आंसर्स कर रहे थे, फिर मैंने बताया भी कि ट्रिकलिंग फिल्टर में देखने को मिलता है, फिर आज भी आप वही आंसर्स कर रहे हो। भाई चेंज कर लो, अपडेट करते रहा करो अपने को टाइम के साथ, जो याद किया है उसको ही चलाते मत रहा करो। आगे pantograph is use for, option number A measuring distances, B आप लोगों का मेजरिंग एरियाज, एंड सी आपका एनलार्जिंग और रिड्यूसिंग प्लान्स, एंड डी आपका सेटिंग आउट राइट एंगल्स। तो ए को राइट आंसर्स मार्क कर दें, बी को राइट आंसर्स मार्क करें, सी को राइट आंसर्स मार्क करें या डी को यहाँ पे राइट आंसर्स करके मार्क करें। Answers please fast. Pantograph is used for A B C D. Yes, B वाले मान जाओ भाई, बंदर दिखाए जाएँगे फिर आप लोगों को, ठीक है। तो भाई सही सही आंसर्स करो आप लोग। देखिए द 74 में तो सभी लोग सी के साथ जाते हुए, शुभम बेलवाल जी ने भी यहाँ पे ज्वाइन करा है, ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं, ठीक है। Manu Rajput ji C answer, Buddha Dev Nandi ji C answer, very good. Enlarging और reducing plan, option number C. अब आज का लास्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन में आता हुआ 75, number of piles required to support a column is, कितनी नंबर ऑफ पाइल्स होनी चाहिए एक कॉलम को सपोर्ट करने के लिए? क्योंकि आप लोग क्या करते हो, इस तरीके से पाइल्स आप लोग यूज करते हो, इस तरीके से पाइल्स यूज करते हो, इसके ऊपर जो आप लोग का होता है वो क्या होता है, पाइल कैप होता है। जो ये पाइल कैप होता है वो पूरे लोड को क्या करता है, अच्छे से ट्रांसफर करता है। तो 1 होने चाहिए, 2 होने चाहिए, 3 होने चाहिए या 4 होने चाहिए। आंसर्स करके बताएँ। Yes, answer A B C D, क्या आंसर्स मार्क करेंगे? यस, 75 का सी आंसर्स करते हुए Sovik ji, Ajay Kumar ji, very good. देखिए तो यहाँ पे जो आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पे आप लोगों के 75 के 75 क्वेश्चंस ओवर होते हैं और आप लोगों को पता ही होगा कि आप लोगों ने कितने सही करे हैं, और नहीं भी पता होगा तो चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो इसको एक बार देख लेना, सारे आप लोगों के वन लाइनर क्वेश्चन थे और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि आप खुद ही देख रहे थे कि पहले पहले आप लोग कुछ क्वेश्चन गलत कर रहे थे, फिर उसके बाद तो खैर रिदम बन जाता है नो डाउट, लेकिन आप लोगों ने क्या करना है, इन क्वेश्चन को भी रिवाइज करना है। मतलब अगर इनमें से क्वेश्चन आ जाता है तो वो किसी भी हाल में गलत नहीं होना चाहिए, बाकी तो अच्छे क्वेश्चंस को भी लगाते रहो और इन क्वेश्चन को भी नहीं छोड़ना है। कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हम लोग कर लेते हैं, लेकिन फिर जो इस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं वन लाइनर क्वेश्चंस, ये हमारे दिमाग में नहीं रहते हैं, ठीक है, ये फिर ऑटोमेटिक गलत हो जाते हैं। तो इन तरीके के इनको भी करना हमारे लिए क्या है, काफ़ी जरूरी है। यस, इसको नियर अबाउट 70 65 नंबर आए हैं आज। Very good Ajay Kumar ji 64, very good, ठीक है, 63, वेरी नाइस। चलिए थैंक यू सो मच। दे देंगे भैया आप लोगों को पीडीएफ मैंने कल दी तो है आप लोगों को, काफ़ी दे दी है, एक दो ही रह गई हैं, वो भी मैं आप लोगों को दे दूंगी। तो काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जैसे अजय कुमार जी कहें, ठीक है, और मोनी तिवारी जी, अजय कुमार जी, शुभम जी, ऋषि कुमार जी, मानू राजपूत जी, अमित सिंह तोमर जी, सौरभ जी, ठीक है, तुषार जी, ये सभी लोग क्या हैं, स्वामी घोष जी, ये सभी लोग क्या रहते हैं, रेगुलर रहते हैं। अमित सिंह तोमर जी, सावेज अली जी, ठीक है, अब तो मेरे को नेम भी सब लोगों के याद है। चलिए कोई नहीं, अच्छे से आप लोग पढ़ते रहें और फिर शाम को आप लोगों की 5 बजे की क्लास है यूथ की, उसको आप लोग ज्वाइन करेंगे। Thank you so much.